स्वागत है एक और नए video में। आज जो है इस video में मैं दिखाऊंगा टावर में यूज़ होने वाले speaker. तो देख सकते हो यहाँ पर जो है एक क्लासिक ब्रांड का जो है हमारे पास speaker है। तो चलिए मैं इसे ओपन करता हूँ और दिखाता हूँ। और जो और मैं बता दूं कि इस टावर में यूज़ होने वाले चार चार inch के जो है speaker यूज़ होते हैं, जिनसे केवल और केवल हमें आवाज़ मिलती है और बाकी एक बेस के लिए होता है जो सामने यहाँ जाली लग रखी है वही होता है। तो देख सकते हो यहाँ पर जो है speaker कुछ इस तरह का मैं लाया हूँ मार्केट से। तो चलिए मैं जो इसे ओपन कर लेता हूँ। तो देख सकते हो काफ़ी जो है अच्छा मुझे दिख रहा है। तो देख सकते हो मैं इसे अब निकालूंगा। अभी जो है मैं इसके और भी चीज़ें बताऊंगा कि क्या-क्या चीज़ें ध्यान रखना चाहिए आप लोगों को। तो देख सकते हो यहाँ पर speaker मैं निकाल रहा हूँ। इस तरह का speaker जो है हमारा टावर speaker में यूज़ होता है। एक और speaker जो है मैं दिखाने की कोशिश करूंगा, क्योंकि दो speaker लगते हैं टावर में, तो मैं उसे रिप्लेस करने वाला हूं। अगर बोलेंगे तो वो भी video मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। यहाँ पर देखिए speaker और वूफर लिख रखा है, लेकिन यहाँ पर speaker ही मिलेगा और वेबसाइट लिख रखी है और कंपनी लिख रखा है। यहाँ पर कुछ इनके जो हैं क्वालिफिकेशन लिख रखे हैं कि 10 वाट 15 वाट कुछ भी है, तो यहाँ पर लिख रखे हैं फॉर इंडिविजुअल यूज़, यानी कि कहीं भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। ब्लूटूथ speaker में भी लग करके ये आते हैं। तो काफ़ी बड़ी मैग्नेट में है तो अच्छी जो है वो साउंड प्रोवाइड करता है और थोड़ी बहुत बेस जो है वो झेल जाता है। यहाँ पे 4 ओम और 15 वाट का speaker है, ये भी 4 ओम और 15 वाट का speaker है। तो चलिए मैं इसे देखिए यहाँ पर एक डिफरेंशियस है, मैंने दो इसलिए लिया था। यहाँ पर ब्लैक है और यहाँ पर जो है एक चमकता हुआ सिल्वर कलर का जो है एक कैप लगा रखा है, डस्ट कैप। तो देख सकते हो मैं इसे उल्टा करके दिखाता हूँ। और यहाँ पर देख सकते हो मैं मल्टीमीटर को जो है ऑन करता हूँ और यहाँ बीप मोड पे लाता हूँ। अब जो है मैं इसके ओम्स चेक करूँगा ताकि ये जो है हमारे speaker सही है कि नहीं। यहाँ पर पहले मैं बीप चेक कर लेता हूँ, मल्टीमीटर से चेक करना है तो देख सकते हो यहाँ पर। तो चलिए मैं इसका ओम्स चेक करता हूँ। यहाँ 4 ओम लिख रखा है, तो क्या हमें 4 ओम मिलता है? चलिए देखिए बीप के साथ हमें इस speaker से 4 ओम हमें मिल चुका है। तो हमारा ये speaker ओके है और बीप भी आ रही है। बीप की साउंड शायद आप लोग को ना आए क्योंकि मैंने म्यूट कर रखा है। यहाँ पर देखिए ये भी 4 ओम का speaker है। तो दोनों जो है हमारे काफ़ी अच्छे परफेक्ट जो हैं आ चुके हैं, चेकिंग में भी आ चुके हैं और अच्छे हैं। बीप आ जाती है और ओम शो कर देता है, तो मैं मान लेता हूँ कि ये सही है, कहीं से कटा फिटा नहीं होना चाहिए। इस तरह से जो है बम्प जो है वो करना चाहिए, जंपिंग जो होती है एक तरीके से। और भी एक चीज़ चेक करना होता है, यहाँ पर जो ये वायर लगे हुए हैं गोल्डन कलर के, इनके अंदर ये घुमाव है, एक फेराव है, ये होना चाहिए, डायरेक्ट नहीं होना चाहिए, थोड़ी इनमें जो है गैप होनी चाहिए ताकि ये जो है ऊपर जाए तो आराम से जो है वो इनका जो है बीट्स में जो है आराम से जंप कर पाए। तो यहाँ पर देख सकते हो, इसमें भी मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि जब मैं दुकान पे गया था तो ये सब चेक करके वहाँ से लाया हूँ कि हमारा speaker एकदम अच्छे से जो है वो रहे और काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग जो वो है चले। तो ये एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है। अगर आप लोगों को इन्फॉर्मेशन अच्छी लगती है तो चैनल को जो है आगे बढ़ाइए। आजकल तो सब्सक्राइब करने पे एक जादू सा होता है, तो वो जादू देखने के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब करिए, तभी आपको वो जादू भी दिखेगा सब्सक्राइब बटन पे। देखिए अब जो है मैं वीडियोस को एंड करता हूँ। वीडियोस कैसी लगी आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। देख सकते हो मैं जो इसे ओपन करके भी रख रखा हूँ, काफ़ी अच्छा दिखने में लगता है स्पीकर हमारा, तो बहुत ही अच्छा है। चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट video में नेक्स्ट टॉपिक पे।